Welcome to my channel. हम लोग आज देखेंगे physical chemistry में Thermodynamics का एक छोटा सा topic state function and path function में डिफरेंस। तो जितना भी हम लोग वेरिएबल्स पढ़ते हैं Thermodynamics में, जैसे कि आप mass, pressure, energy, enthalpy, entropy, Gibbs energy, ठीक है, तो इन सारे वेरिएबल्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, यानी कि फंक्शन में डिवाइड किया गया है, state function and path function. तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग, अ, डेफिनेशन के थ्रू समझने का कोशिश करेंगे state function क्या होता है और path function क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे state function के बारे में। A property of the system which depends only on the present state of the system and not the path used to get there. Example से आप समझिए, अगर यहाँ पे ए कोई पर्सन है, उसका यहाँ पे घर है, ठीक है, और बी यहाँ पे उस पर्सन का वर्क प्लेस है। तो ये जो पर्सन है ए टू बी इस रास्ते से जाए या फिर इस तरीके से घूम के जाए या फिर पूरा ऐसे घूम कर तब जाए, ठीक है, तो इस पे डिपेंड नहीं करता है कि ये पर्सन किस पाथ से यहाँ पे फाइनल अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचा है। ये डिपेंड करता है कि ये पर्सन प्रेजेंट में कहाँ है, यानी ये ए पोजीशन से बी पोजीशन पे गया है, ठीक है, यानी कि इनिशियल पोजीशन ए था, फाइनल इसका पोजीशन बी है। ये डिपेंड नहीं करता है कि ए जो है वो कौन सा पाथ चूज किया है, ठीक है, तो ये पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, उसे ही हम लोग state function कहेंगे, यानी वैसा वेरिएबल्स जो कि सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करे उसके प्रेजेंट स्टेट पे, ठीक है, उस सिस्टम के प्रेजेंट स्टेट पे, not the path use to get there. Example में जैसे आपका हो गया mass, pressure, density, energy, temperature, volume, entropy, enthalpy, Gibbs free energy, यहाँ पे आप लिख सकते हैं गिब्स फ्री एनर्जी, इंथैल्पी, ये सब, ठीक है। तो यहाँ पे इसी चीज़ को एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया है कि ए कोई था, बी इसका इनिशियल पोजीशन है और ये फाइनल पोजीशन है, यानी ए इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन पे इसके बस स्टेट पे डिपेंड करेगा, इसके पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। इसके जस्ट अपोजिट है आपका path function. Path function क्या होता है? A property that depends on path taken during the change, यानी कि अगर कोई सिस्टम है, ठीक है, इसमें अगर कोई हीट आप सप्लाई कर रहे हैं या फिर कोई वर्क डन हो रहा है, ठीक है, तो ये किस पाथ के थ्रू फॉलो हुआ है उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। जैसे कि अगर एक रफली एग्जांपल से समझिए, ए पर्सन है और बी उसका कोई डेस्टिनेशन है, तो ये डिपेंड करेगा कि ए किस तरीके से वहाँ पहुँचा है, इस तरीके से गया है या फिर ऐसे इस तरीके से घूम के गया है या फिर ऐसे पूरा कवर करके यहाँ पे पहुँचा है। तो this depends upon the which path were taken by the A, ठीक है। तो path function मेनली किस पे डिपेंड करता है? पाथ पे, ठीक है। वैसा वेरिएबल्स सिस्टम का जो उसके पाथ पे डिपेंड करे तो उसे ही हम लोग path function कहेंगे। एग्जाम्पल में आपका बस दो ही है, हीट है और वर्क है। तो Thermodynamics में दो ही ऐसा एग्जाम्पल है जो path function के अंडर आता है, यानी कि उसका जो, अ, स्टेट है उसके पाथ पे डिपेंड करता है। तो अगर क्वेश्चन पूछे is work is a path function, of course, क्योंकि ए टू बी ये डिपेंड करेगा कि ए टू बी आप इस तरीके से पहुँचे हैं या फिर आप इस तरीके से पहुँचे हैं या फिर इस तरीके से पहुँचे हैं। आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर ए टू बी यहाँ से यहाँ अगर इस तरीके से तो इसका वैल्यू कुछ कम आएगा, अगर यहाँ पे ए इस तरीके से गया तो इसका वैल्यू कुछ और आएगा, और यहाँ पे अगर ए इस तरीके से गया तो इसका वैल्यू कुछ और आएगा। तो इसलिए डिपेंड करता है कि ये कौन से पाथ को फॉलो किया है वर्क करने में, वर्क, वर्क डन कैसे हुआ है। तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पल याद रखना है हीट और वर्क, तो दो ही एग्जाम्पल है path function का। तो I hope आपको state function और path function में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.